आईए दिखते हैं वर्णिक चंद, वर्णिक चंद में आपको मैंने जैसे कि पहले वीडियो में बताया था कि वर्णिक चंद वो है जहांपे वर्णों को महत्तु दिया जाता है, वर्णों की प्रधानता होती है वर्ण को गिना जाता है मात्राओं को गिना नहीं जाता है तो वर्णिक्षंद मात्रिक्षंद से आसान होता है और कम पूछा जाता है वर्णिक्षंद के उधारन कम परिक्षा में पूछा जाता है लेकिन एक दो जो बहुत इंपॉर्डेंट है उनको मैं यहां पर बता भी कौन सा वर्डिक्षंद है जो परिक्षा की दिश्ट से महत वोड है तो मैं इसमें डिस्कस करूँगा फिलहाल वर्डिक्षंद में मैं पांच को शामिल कर रहा हूं इंद्रवज्रा, मदाकरांता, मालिमी, सवया और कवित यानि मनहरड तो सवया मनहरड बहुत इंपॉर्ट यह क्या है इसमें 11-11 वर्ड होंगे आपको सिर्फ इतना याद रखना है वर्ड बाकी किताबों में बहुत कुछ दिया गया तगण मगण जगण करके किसमें तगण से होता है मगण होता है जगण होता है वह आपके एक्जाम के लिए जरूरी नहीं है और उसको आप पूरी को गुरू दिख रहे है आपको यहां पर लेकिन वह आपके एक्जाम का विशय नहीं है इतना डीटेल में इतना डेफ्ट में जाके आपसे नहीं पूशने वाला आपसे सिर्फ इतना पूश सकता है कि निमिकित में से कौन सा वर्ड चंद है तो चौर आप्शन नही जैसे के चौपाई हो गया है रोला हो गया दूंड़ा हो गया यह एक समें से कोई देगा मिद्अ काथ गर्ण जो भी है, तो पहला प्रसुल ये बनता है कि निम्लिकत में से कौन सा वरणिक चंद है तो अगर आप नाम से वाकिफ है नाम जानते हैं तो आपको परेशानी नहीं होगी विकल्ब चुन्ने में आपको बहुत ही अritersादी होगई इसके बाद अब बात ही आती है कि मालीजी हमसे उदाहरण दे दिया कि यह जो है जगो उठो भारतवाशी आला सित्यागो ना बनो विलासी इसमें पूसते कि कौन सा कौन सा यहां पे चंद है कौन सा मावर्ण चंद है आपके पास ऑप्शन होगी तो आप सिर्फ वर्ण काउ और वर्ण गिनने का मतलब है कि आप सिर्फ इसको एक काउंट करेंगे एक है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दो बार लिखना तर जागो उठो भारतवाशी आला सित्यागो ना बनो विलासी और इसके पास फिर देखते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा तो ग्यारा वहां रहा है फिर यहां देखते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस और इसको जिससे कम पढ़ था तो आधे मन को भी कंसीडर कर लेते मैंने कहा था तो यहां भी ग्यारा हो जा रहा है यहां पर ठोड़ा सा एक मतलब का फर्क प बाकी सबी में देख रहा है तो आपको अगर कोई और अधर एक्जाम में तो हम पर पूरे वर्ण रहेंगे कि वहां पर जो दाहार दिया जाते हैं वह पर पहले से उनको जो है चेक करके दिया जाता है तो वहां पर ऐसा को इस्यू नहीं आता है कि आप गिने तो किसी में 11 किसी में जो है कम जादा है तो कम जादा नहीं होगे जैसे कि यहां पर देख रहें तीन चरण में 11-11 मिल रहा है यहां पर शुरुआ पर थोड़ा समिस हो रहा है तो आप उसको नेगलेक्ट करते हुए यह माल लेगे कि यह इंद्रवजरा है अगर मैक्सिम्म तीन चरण मे कुईरंगा आपको ग्यादा मिलते हैं तो आप इंद्रवजरा छन्द को कि कर सकते हैं इसको उसको मकाला कर सकते हैं जो तो आप गिन सकते पूरा एक तरफ से हां पे दो चार्थ छे दो आठ दस और यहां पे दो बारा इन पंद्रा तो सत्रा सत्रा है यहां भी सत्रा आपको मिल जाएंगे तो यह इंपॉर्टेंट लाइन यह इंफैक्ट पूछी के थी फूली डाले इस पूसुम मही ती की देख आपके आज आती है मुर्ली धर की मोहनी मुरत आगे तो यह जो है मदाकरांता है और यह लाइन इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि श्रुकुस्त रिलेटेड़ है इसलिए महातपूर है पूछा रहा सकता है कि इसमें कौन सा चंद है तो इसका अंसार मदाकरांता चंद है इसके बंद मालिनी है मालिनी में प्रतिक्षा में 15-15 वर्ड होते हैं तो मालिनी में 15-15 वर्ड होगी इसकी जो लाइन है यह भी महातपूर्ड है यह लाइन भी किसी अंद एक्जाम में पूछी गिए टैट में तो नहीं पूछी गिए लेकिन पूछी गिए कि पल-पल जि तो चार तीन साथ आठ दूदस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदर्ण आपको यहां मिल रहे हैं तो फंद्रा फंदर्ण वर्ण तो पुर मिला कि यहां पर आपको एक चीज नोटिस परके चलना है मालेनी में 15-15 वर्ण होते हैं मदा करांता में 17-17 वर्ण होते हैं और इंद्रवजरा में 11-11 वर्ण होते हैं इनको उदाहरण को या रखना मुष्किल होगा अगर आको याद हो जाते हैं तो इसलिए वर्ण को आई कर लेंगे और हमाराuben अगर हमें पता है कि मालेनी में 15-15 वर्ण होते हैं या फिर मदा क pagन सतना है और इसको ने समझ पाएंगे सवयं से उसे सवय और मनःर्ड विर्ट मैं है सवय और मंःड जोर्द एधीक इंपोड एंन से जो लांस्ट दो है यह बहुत अधिक से गुचनका जाने वाले इमेंद से हैisión इसमें क्या होता है कि अगर प्रतिक चरण में जो है कि 22-26 वर्ण होते हैं ठीक है आप चार चरण का जिर्ग चाहे तो कर सके वैसे चार चरण यहां पर आपको मिले ही जो हमते सवया लिखने जा रहे हैं यहां पर क्या एक अफ्लेक्सिबिलिची देगी कि 22 से कम नहीं होंगे 26 से अधिक नहीं होंगे यह इस चंद की विश्यस्ता है और इसका नाम है क्या सवया यह अपने पढ़ा है सभी ने पढ़ा है जैसे कि मैं लास्ट वीडियों जिक्र गया था कि यह बहुत ही महाप्रों सवया है रस्खान जी की मानुस हों तो वही रस्खान बसों ब्रज गूपुल मानुस हों तो वही रस्खान बसों ब्रज गूपुल गाउं की गौरण फिर जौपसु हों तो कहां बस मेरो जौपसु हों तो कहां बस मेरो कहां बस मेरो चराव नित्र नंद की धेन उमजहरन चराव नित्र नंद की धेन उमजहरन जओ खाद हो तो अब यहां कहा रहें जओ खाद हो तो बसेरो करों नित्र कालिंदी पूल कदम बुकिडारा पाहन हो तो वही गिरी को जो भार्यों कर छत्र उरंदर भार्यों तेरस खान जी की सवया है बहुती प्यारी सी और अच्छी सुन्दर सी तवया है केरें तेरा चाहदा पंदरा सोला शत्र शत्र थारा उन्हीं बीस इकीस और बाइस तेश चौवइस पहुंच गया है तो और चौवज से कम होगा और बाइस से अधिक होगा चौवज से कम होगा तो यह सारे चरण में होगा मतलब धिर्स खान किया है कि हम मनुश्य बनते हैं तो अगले जन्म हमें मनुश्य बने तो अगले जन्में अगले यम्ना नदी के किनारे कदम्ढ की डालों पे बैढ़ने बशेरा और अगर मैं पत्थर बन जाओं तो उसी परवत का पत्थर बनाःगा जिस पत्थर को श्रीकष्णाजी नEMA अपने ताकी दाबीर्ट का रुप है तो यह सवया है और इसलिए महात्यपुड़ाय चिप्ति यह हमारे पाठ्ठिक्रम में है पाठ्ठिक्रम में यह पढ़ने को मिलता है तो इसलिए अधिक इंपोर्डन हो जाता है और भी कुछ सवया है जो आपने पढ़ा था मैं आपको याद दिला दूँ आप सभी ने सवया का है सवया रस ऐसलिए का वहिसली की पैसा इससे सवया महात्तिक्रम दौटका का पूर्ज के ईकजाम के लिए चेचें टियों होते हैं तो वह है कि इसके बाद हम कवित्य को भी देख लेते हैं यहीं पर कि कवित्य को मन हरण भी क्याते हैं कि मन को हर लेता है मन को बहुती प्यारा लगता है यह है इसमें जो लिए इसमें जो बताया जाता है हुई है कि सोलह और पंदरह की 60 s whole और फिरना की यत रह्етी से 31 वर्ण होते हैं भी सोला होते हैं सोले काल पंदरह 15 वह स्वर्ण से 1 करदमीं 21 तो यह देखांगे देखिए एक बहुत ही प्यारा सा कवित है जो आपने पढ़ा है आपके जो है पर्टिग्रम में कवित भी है इसलिए कवित इंपॉर्ण जैसे में देख रहा हूं देख रहा हूं जैसे की दीखी चका चौनी भाई देखत सुवर्ण भाई एक पर एक आचे द्वारिका के मौन है कुछी भी ना कोहु काहु काहु सो ना बात करें देवता से बैठे सब साधी साधी मान हैं देखिए ये बहुत ही भेदरीन बहुत ही प्यारा सा कवित्य है और ये प्रसंग भी बहुत ही प्यारा है बहुत ही महत्पूर प्रसंग है और इसको समझते हैं और आयासे भी और कवित्य पाठीक्रम में है जो आपने पढ़ा है जैसे शीष पगान जगातन पे जो आपने सुदामा अलब पढ़ा है और वही दोती फटी सी लती दुपती अरुपाव मिन हैने सामा करके है और बता बता आपने नाम सुदामा करके जो पूरा पर कवित्य है वह भी इसी का है तो दीखिस पर क्या है कि यहां पर अगर वर्ड काउंट करना चाहें तो आप कर सकते हैं ऐसे ही हैं आपर यह दो तीन चार पांचे साथ आठ नौ दस गया था बारा तेरा चौदरा फंद हा जाता है जब इसका आदर्श वाचन होता है तो बहुत ही बहतरीन होता है जैसे ऐसे मैं बताओं आपको दूस पर देठी चका चौंदी भाई ये देखते सुवार्ण महीं एक ते एक आच्छे द्वारी का कि मौन हैं मीचे भी ना कौन कौन सुना बात देवता से बैठे सब साधी साधी मौन है तो ये बहुत ही बहतरीन तरीके से इसका आदर्श वाचन किया जाता है और इस वज़ा से ये काफी प्यारा लगता है मन को हर लेता है मन मोहग लगता है काफी सुन्दा लगता है इसलिए मनहरण भी लहा गया है और प्रसंग तो आप आपको पता च प्रणी किसमाय उन तरह को सदया से हैं। तो उसमें है कि वह एक से एक अच्छे महारती दुरंदर पहलवान साब उनको देख करके सुदामा को देख करके मौन हो जाते हैं यह कौन सा प्राणी चला रहा है एकदम फटी दोती पहन करके पैर में भी कुछ नहीं है और पगड़ी भी सर पहनी है तो उने दिल के सब एकदम मौन हो जाते हैं पूछे बीना को काहू काहू सुना बात करें बीना पूछे कोई किसे से बात ही नहीं कर रहा है बीना पूछे कोई किसे से भी बात नहीं कर रहा है सब शांत हैं सब शांत हैं निहार रहा है और ऐसा लगता है कि देवता से बैठे हैं तो यह सुदामा जी की वजह से वहाँ हुआ ऐसा और यह कवित हैं जिसे मनहरण भी खहते हैं तो इस तरह से हम वरणिक शंद में अगर यह पांच ही देख लेते हैं वैसे तो और भी था जो आपको किताबों में मिल जाएगा लेकिन वह मैंने जब देखा तो इसमें चीजें बहुत ही क्लेर नहीं है उसमें क्लारिटी नहीं है वह काफी क्रीट करने वाला कॉंसेप्ट ह तो उसे स्किप कर दिया और यहां पर मात्र पांच वरणिक शंद में आपको कहोंगी यह पांच स्यार कर लीजे और इससे आपका क्राम चल जाएगा और इसी में से खास करके लास्ट के दो जरूर याद रखेगा आपको मनहरण यह से आम उन्हवित्य कहते हैं और एक सवय करेंगे और इसके बाद हिंदी में आगे के जो लेक्चर हैं उनको हम ने टॉपिक से श्रुबाद करेंगे थेंक्यू